Hi guys, welcome back to today's video. This is Sonia and you're watching Sovik's vlog. So today's video is all about the kindergarten. Australia में स्कूलिंग के बारे में मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ जिसमें मैंने पूरा सिस्टम अच्छे से बताया है कि किस तरह से एजुकेशन होती है क्या क्या स्टेप्स होते हैं क्या क्या स्टेजेस होती हैं। तो उसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वो देख सकते हैं। तो जो आज की वीडियो है वो स्पेसिफिकली है Kindergarten के बारे में, यानी कि जब आपका जो बच्चा है Kindergarten में होता है या अगर आपको आपके बच्चे को Kindergarten में इनरोल करना है तो उसके लिए आ, क्या तो उसकी एज होनी चाहिए और कितने दिन आपका बेबी जो है वो स्कूल जाता है, Kindergarten में बच्चे की क्या क्या लर्निंग्स होती हैं, कितना फ़ी होता है और ओवरऑल आपका जो एक्सपेंस है वो कितना होता है।
My birthday on my school.
Okay, let's go. Let's go. Let's go.
मम्मा को bye.
Bye, Mama.
How are you? Good. Did you enjoy? Happy? अच्छा लगा स्कूल? अभी जो आपने वीडियो क्लिप्स देखी हैं वो जो वीडियो क्लिप्स हैं वो सोविक के Kindergarten के डे वन की वीडियो क्लिप्स हैं। जब लास्ट ईयर वो Kindergarten में गया था उसकी वो वीडियोस थी। तो जब सोविक Kindergarten में गया था तो उसकी जो एज थी वो थी four years and two months you can say. तो यहाँ पर जो Kindergarten की मिनिमम एज है Australia में वो है फोर ईयर्स और यहाँ पर जो सेशन है वो स्टार्ट होता है फैब में। तो how they calculate the age actually, तो ये लोग क्या करते हैं कि जैसे अगर फैब में सेशन स्टार्ट हो रहा है तो ये चेक करेंगे कि फर्स्ट ऑफ जनवरी को उस करंट ईयर में आपके बेबी की फोर ईयर एज कंप्लीट हुई या नहीं हुई। अगर हो जाती है तो आपका बेबी Kindergarten के लिए एलिजिबल है और अगर अनफॉर्चुनेटली नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर ना बहुत सी स्टेट्स में क्या है, अगर एक महीना दो महीना भी अगर आपके बच्चे की एज पर्टिकुलर डेट पे कंप्लीट नहीं होती है फोर ईयर, यानी कि थ्री ईयर और टेन मंथ्स है इलेवन मंथ्स है तो नहीं लेते हैं। कुछ हैं स्टेट्स जहाँ पर आपके बच्चे को एनरोल कर लिया जाता है, बट जो बेसिकली एज है that is a four year, यानी आपके बच्चे की जो एज है वो फर्स्ट ऑफ जनवरी को फोर ईयर हो जानी चाहिए। Australia में जो स्कूल की स्टार्टिंग है वो फैब में होती है, यानी कि जो सेशन है वो फैब में स्टार्ट होता है। और यहाँ पर जो सेशन है फुल सेशन, यानी कि वन ईयर में चार टर्म्स होते हैं बच्चों के, चाहे आपका बच्चा किसी भी क्लास में हो, चाहे किंडर में है या किसी ग्रेड वन टू थ्री किसी भी ग्रेड में है, तो यहाँ पर हाँ फोर टर्म्स होते हैं एक्चुअली। और हर टर्म के बाद, हर एक टर्म के बाद टर्म ब्रेक होता है, यानी कि ये कह लीजिए कि रफली टू मंथ्स या एट वीक्स के बाद ऑलमोस्ट फिफ्टीन डेज़ का हॉलीडे होता है, उसके बाद नेक्स्ट टर्म स्टार्ट होता है। तो इस तरह से ये लोग पूरे ईयर को कैलकुलेट करते हैं फोर टर्म्स में। Kindergarten में आपका जो बच्चा है वो पूरे फाइव डेज स्कूल नहीं जाता है।
हर स्टेट में क्या है ना Australia में मिनिमम आवर्स मेंशन होते हैं Kindergarten के लिए। तो अगर मैं तस्मानिया की बात करूँ जहाँ पर हम लोग हैं तो यहाँ पर जो मिनिमम आवर्स हैं Kindergarten के लिए that is fifteen hours per week. तो आपके बच्चे को पंद्रह घंटे स्कूल में बिताने हैं। ये डिपेंड करता है स्कूल टू स्कूल, वो फिफ्टीन से आ, कितने ज़्यादा करते हैं, but yes minimum is fifteen hours per week. अगर मैं आप लोगों को सोविक के स्कूल का बताऊं तो देखिए सोविक थ्री डेज़ स्कूल जाता था Kindergarten में, वो जाता था ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे, और उसके जो टाइमिंग्स थे वो थे एट थर्टी से लेकर के थ्री ओ क्लॉक तक। तो यानी कि एक दिन में उसके साढ़े छः घंटे होते थे। तो यानी कि एक वीक में जो उसके टोटल घंटे थे वो थे साढ़े उन्नीस घंटे। तो मिनिमम है आपका कि फिफ्टीन आवर्स हैं, then it's depend upon school to school. Now let's talk about कि क्या Kindergarten आपके uh, बच्चे के लिए ज़रूरी है, यानी कि क्या it's compulsory कि आपको अपने बच्चे को Kindergarten में इनरोल करना है। तो the answer is no. Okay, actually Australia में एजुकेशन सिस्टम का क्या है ना कि जो प्राइमरी एजुकेशन होती है उस प्राइमरी एजुकेशन में टोटल एट ईयर्स होते हैं, और उन एट ईयर्स में से जो टू ईयर्स होते हैं वो नॉन कंपलसरी होते हैं और जो सिक्स ईयर्स होते हैं that is compulsory. तो जो नॉन कंपलसरी ईयर्स हैं उसमें आता है Kindergarten एंड प्रेप, और कंपलसरी ईयर्स में फिर आपका क्लास वन से लेकर के क्लास सिक्स तक आता है। तो Kindergarten में it's your choice कि आप अपने बच्चे को एनरोल करें या ना करें, it's totally up to you, it's non compulsory education. But yes, अगर आपका जो बेबी है वो सिक्स ईयर्स का हो गया है तो Australia में उसकी एजुकेशन कंपलसरी है। You can not skip the school for that baby who is already six. अब हम बात करते हैं कि Kindergarten में आपका जो बेबी है वो क्या सीखता है, you know क्या क्या है जो वो उसको लर्न कराते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि यहाँ पर Kindergarten में बच्चे को कोई भी होमवर्क नहीं मिलता है, ठीक है। जो कुछ भी वो एक्टिविटी कराते हैं या जो कुछ भी वो लर्निंग कराते हैं वो सारी की सारी लर्निंग जो है स्कूल में होती है, घर के लिए कुछ भी नहीं दिया जाता है, नथिंग। तो सोविक का जो इतना बड़ा बैग था ना उसमें हम लोग सिर्फ उसकी वाटर बॉटल रखते थे और उसके खाने के लिए उसके लंच बॉक्सेस। तो स्कूल में जो Kindergarten है उसमें सोविक के दो ब्रेक्स हुआ करते थे। तो वहाँ पर क्या था, फर्स्ट जो ब्रेक होता था that is for the tea and snacks. तो उसमें आप कुछ भी स्नैक्स अपने बच्चे के लिए रख सकते हैं, फ्रूट्स, वेजिटेबल या जो भी स्नैक्स आपका बच्चा खाता है। और सेकंड ब्रेक होता था उसका लंच का ब्रेक, तो उसमें लंच रखा जाता था और कुछ भी नहीं जाता था, बस यही जाता था बैग में, बाकी सारा बैग खाली होता था। तो घर के लिए कोई होमवर्क नहीं आता है, सारा काम स्कूल में कराया जाता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि क्या क्या एक्टिविटीज़ जो है वो बच्चे को सिखाते हैं। तो सोविक की कुछ फ़ोटोज़ हैं, उससे आपको क्लियरली पता चलेगा कि क्या क्या है जो सोविक ने सीखा है और यहाँ पर यूजुअली जो करिकुलम होता है Kindergarten का उसमें बच्चे को क्या क्या सिखाते हैं।
यहाँ बच्चे को बेसिकली स्टार्टिंग में वो लोग सिखाते हैं कि आपको बिहेव कैसे करना है। सारे के सारे फेस्टिवल्स वो लोग यहाँ पर सेलिब्रेट करते हैं, ईस्टर, क्रिसमस, और सिखाते हैं you know activities, pattern बनाना और you know cooking भी सिखाते हैं ताकि वो लोग घर पे अपने पेरेंट्स की हेल्प कर पाएँ। तो बेसिकली खेल खेल में ही ना वो सारी चीज़ें सिखाते हैं, how to behave, wash कैसे हैंड करते हैं, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, आउटसाइड लेकर जाते हैं, उनको एक्सपीरियंस कराते हैं, सैंड को टच करना, पानी को टच करना, बीच पे लेके जाते हैं और बच्चों को यहाँ पर ना सर्टिफिकेट भी मिलते हैं। जैसे सोवी को एक बार मिला था अच्छे टीम मेंबर का, अच्छे से अपने you know bag pack करने का, इस टाइप का उसको एक सर्टिफिकेट मिला था। तो क्लीनलीनेस वो उनको सिखाते हैं। तो बहुत सी जनरल और बेसिक सी चीज़ें सिखाते हैं। फैमिली को भी वो टाइम टू टाइम जो है ना स्कूल में बुलाते हैं। हम लोग भी गए थे सोविक के साथ उसके स्कूल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट भी हम लोगों ने किया था। तो पेरेंट्स को भी ये फुली इन्वॉल्व करते हैं एक्चुअली स्कूल में ना। जो भी एक्टिविटी बच्चे के साथ कराते हैं वो घर पर भी आती है you know और सारी चीज़ें सेलिब्रेट करते हैं। मदर्स डे, फादर्स डे, बच्चों से भी you know parents के लिए कुछ कुछ बनवाते हैं। बच्चों को टाइम टू टाइम आउटसाइड भी लेकर जाते हैं फॉरेस्ट में वॉक के लिए, ताकि वो बर्ड्स की आवाज़ पहचानें, तो बेसिकली नेचर को फील करें। इस टाइप की एक्टिविटीज़ करवाते हैं जिससे उनका ब्रेन जो है वो डेवलप हो सके।
Now let's talk about the kindergarten fee. तो देखिए, फ़ी कम्प्लीटली डिपेंड करती है कि जो स्कूल है वो किस टाइप का स्कूल है। तो Australia में पब्लिक स्कूल भी हैं और Australia में प्राइवेट स्कूल्स भी हैं। प्राइवेट स्कूल में भी फर्दर सब डिविजन्स हैं एक्चुअली, कि कुछ होते हैं जो रिलीजियस बेस्ड स्कूल होते हैं। तो यहाँ पर प्राइवेट स्कूल की जो फ़ी है ना वो uh, बिल्कुल स्कूल पे डिपेंड करती है। कुछ की फ़ी थोड़ी कम होती है, कुछ की काफ़ी ज़्यादा फ़ी होती है, यानी कि अप टू you know साल के बारह तेरह हज़ार डॉलर तक की भी फ़ी होती है। तो it's totally depend कि आपका जो बेबी है वो किस टाइप के स्कूल में है। सोविक का जो स्कूल है that is a private school. तो जो सोविक की Kindergarten की फ़ी थी वो थी nineteen hundred and fifty Australian dollar. तो यहाँ पर ये जो फ़ी है ना, या तो आप ये फ़ी पूरी की पूरी एक साथ पे कर सकते हैं या फिर अगर आप चाहें तो मंथली भी पे कर सकते हैं। तो हमारे केस में क्या था कि हम लोग मंथली देते थे और यहाँ पर फ़ी जो है वो बारह महीने की काउंट नहीं होती है, सिर्फ टेन मंथ्स की काउंट होती है। तो इसका मतलब जो 1950 सोविक की फ़ी थी ना वो टेन मंथ्स की फ़ी थी, क्योंकि दो महीने हॉलीडे होते हैं तो ये उसकी फ़ी चार्ज नहीं करते हैं। तो हम लोग सोविक की जो फ़ी पे करते थे पर मंथ वो पे करते थे 195 ऑस्ट्रेलियन डॉलर। और अगर आपका जो बेबी है वो पब्लिक स्कूल में है तो पब्लिक स्कूल की फ़ी काफ़ी कम होती है। ईयरली जो है वो कुछ स्कूल की 300 है, कुछ की 400 है, तो काफ़ी कम फ़ी होती है एक्चुअली पब्लिक स्कूल्स की कंपैरेटिवली प्राइवेट स्कूल। अब एक और एक्सपेंस होता है यहाँ पर Kindergarten का स्कूल फ़ी के अलावा, एक्चुअली फ़ी के अलावा होता है यूनिफॉर्म प्लस स्कूल की बुक्स। तो वो आपको स्कूल से ही लेनी होती है, चाहे आपका स्कूल प्राइवेट हो या आपका स्कूल पब्लिक हो, इन दोनों केसेस में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यूनिफॉर्म और बुक सेट आपको स्कूल से ही मिलता है। तो सोविक के लिए देखिए हम लोगों ने जो जो लिया था वो मैं आपको बताती हूँ और फिर उसका प्राइस भी मैं आपको बताऊँगी। तो हम लोगों ने सोविक के लिए ली थी एक हाफ स्लीव्स वाली टी शर्ट। सेकेंड हमने उसके लिए ली थी उसका जो हाउस कलर था उसकी टी शर्ट। थर्ड हैट, जो कि यहाँ पर समर में बच्चों के लिए कंपलसरी है, तो हैट हमने ली थी। एक हमने ली थी उसकी विंटर की जैकेट। एंड फिफ्थ नंबर पर हमने लिया था शॉर्ट्स समर के लिए।
और एक सिक्स नंबर पे हमने लिया था उसका पैंट जो कि विंटर के लिए ज़रूरी है। एंड था उसका स्कूल बैग एंड then उसकी स्कूल की बुक्स। तो Kindergarten का जो बुक सेट था उसकी प्राइस थी 55 ऑस्ट्रेलियन डॉलर और जो उसके सारे कपड़े, स्कूल बैग वो सब थे, उन सबको मिलाकर हम लोगों का लगा था 225 Australian dollar. And the next चीज़ थी शू। तो शू एक्चुअली हमने स्कूल से नहीं लिए थे, इट्स अप टू यू, अगर आप चाहें तो स्कूल से लें, लेकिन हाँ स्कूल से अगर लेते हैं तो वो थोड़े से कॉस्टली होते हैं। हम लोगों ने जो शूज़ हैं सोविक के वो बाहर से लिए थे। तो स्कूल के लिए एक साल में two pair of shoes Sovik ने यूज़ किए थे। सो, उनका जो एक्सपेंस था that is just forty dollar for us. और एक और कंपलसरी चीज़ होती है वो होती है गम बूट्स, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ना रेन होती रहती है समर में भी और बच्चों को भी ये लोग आउटिंग पे लेके जाते हैं, तो उसमें वो प्रेफर करते हैं कि बच्चे जो है ना गम बूट पहने, कंपलसरी होते हैं वो एक्चुअली। तो गम बूट हम लोगों ने सोविक के लिए लिए थे और उसका जो एक्सपेंस था वो था हमारा ट्वेंटी फाइव डॉलर। इसके अलावा देखिए क्या एक्सपेंस है। इसके अलावा ये था कि स्कूल के लिए ना कई बार बच्चों की जो पिक्चर्स क्लिक होती हैं तो if you want to take तो आप वो पिक्चर्स ले सकते हैं। उनका जो प्राइस होता है वो बीस डॉलर, पच्चीस डॉलर या तीस डॉलर तक होता है। तो हम लोगों ने एक फ़ोटो ली थी तो उसका प्राइस था ट्वेंटी फाइव डॉलर। स्कूल में कभी कभी they ask for a you know gold coin donation. Gold coin donation का मतलब हुआ कि जो वन का सिक्का होता है यहाँ पर वन डॉलर या टू डॉलर, उनकी जो कलर होती है ना वो गोल्ड वाली कलर होती है basically. So they ask for this donation. तो it's up to you, totally up to you कि आप देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं। अगर आप देते भी हैं और so in the year they ask for two और three times for the gold coin donation, तो वो ज़्यादा नहीं है आपका। अगर आपने टू डॉलर भी मैक्सिमम दिया है so that is only a six dollar per year. फिर एक बार साल में होता है इनका ड्रेसअप डे, यानी कि you know जो भी बच्चे का फेवरेट कार्टून है या जो भी फेवरेट स्टोरी बुक है वो उस कैरेक्टर को ड्रेसअप कर लेगा एंड you know school जाएगा। तो वो इट्स अप टू यू कि आप किस तरह की कॉस्ट्यूम खरीदते हैं। तो हम लोगों ने जो उसकी कॉस्ट्यूम खरीदी थी तो उसके लिए हम लोगों का लगा था सिर्फ ट्वेंटी डॉलर। सो गाइज हम लोगों का जो पूरा एक्सपेंस था सोविक का, ये जो मैंने भी आपको बताया, देखिए खाने पीने और उसका एक्सपेंस मैं कैलकुलेट नहीं कर रही हूँ because that's your choice, up to you कि अपने बच्चे को क्या खिलाते हैं। बट हाँ, जो स्कूल में चीज़ें लगी और uh, जो चीज़ें you know mandatory थी उन चीज़ों का हमारा जो एक्सपेंस था वो था पूरे साल का uh, सिर्फ तेईस सौ ऑस्ट्रेलियन डॉलर। अगर आपका बच्चा पब्लिक स्कूल में है तो डेफिनेटली आपका जो एक्सपेंस है वो काफ़ी कम हो जाएगा पर ईयर का।
साल के एंड में इस टाइप का एक फोल्डर मिलता है जिसमें you know बच्चे की सारी एक्टिविटीज़ जो भी उन्होंने स्कूल में की है, जो भी लर्निंग उनकी रही है ना, वो सारी चीज़ें उसमें वो लोग ऐसे फाइल अप करके दे देते हैं। एक ये है सोविक का फोल्डर, एक ये फोल्डर आया था, ये ना सारी जो भी एक्टिविटीज़ उन्होंने की, एक बार उसने पोस्टर बनाया था, तो ये सब वो इस तरह से फाइल करके ना ईयर एंड में आपको पेरेंट्स को जो है ना वो पकड़ा देते हैं।
So guys that's all for today's video. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ अगर आपको हमारे चैनल पे वीडियो देखना अच्छा लगता है, अगर आपको हमारा चैनल यूज़फुल लगता है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। जल्दी ही मिलेंगे आपसे फिर से एक नई वीडियो के साथ। तब तक बाय बाय, टेक केयर।